Hello friends, welcome back to mechanic study YouTube channel. तो फ्रेंड्स, अगर आप आईटीआई किया हो या आईटीआई में fitter, Turner, machinist, welder और plumber जैसी हमारा जो टेक्निकल ट्रेड है, उन ट्रेड में से अगर कोई भी टेक्निकल ट्रेड को आप सिलेक्ट किया है तो हमारा ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ नीचे जो दिया गया बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर दीजिए, ताकि आगे हम जो भी अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे कि जो हमारा 1000 सीरीज जो चल रहा है, 1000 MCQ सीरीज, उसका हम लगभग फोर्थ क्लास तक डिस्कशन किया था। उस क्लास में हम लगभग 66 नंबर तक क्वेश्चन को डिस्कशन किया था। तो आज हम फिफ्थ क्लास को डिस्कशन करेंगे, जो कि 66 से आगे आने वाले क्वेश्चन को हम अच्छे तरह से डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये जो क्वेश्चन जो हम सिलेक्ट कर रहे हैं ये आपकी आगे आने वाली जो एग्जाम है उसके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। अगर कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो हमारे को कमेंट माध्यम से भी बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ते वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया जो कि sixty seven, seven number question. Question में पूछा गया कि what is the operation of a metal coating with other metal to obtaining protecting surface. तो क्वेश्चन पूछा गया कि रक्षात्मक सतह प्राप्त करने के लिए अन्य धातु के साथ लेपन धातु की संरचना को क्या कहते हैं। सपोज हम यहाँ के एक मेटल ले रहे हैं, कोई भी हमारा जो कंपोनेंट है, ये कंपोनेंट को दूसरी एक मेटल की परत जिसको हम कोटिंग बोलते हैं इसके ऊपर चढ़ाना है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? क्या वो क्लेडिंग प्रोसेस होता है या फिर गैल्वनाइजिंग प्रोसेस होता है या फिर सीमेंटेशन प्रोसेस होता है या फिर इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रोसेस होता है। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number D, electroplating process. ये जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रोसेस होता क्या है कि ये जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रोसेस होता है इसमें हम DC power supply electric current use करते हैं। तो इसका जो पॉजिटिव पुल होता है ये हमारा सप्लाई मेटल, जो मेटल को हम कोट-, कोटिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं उसको हम सप्लाई मेटल बोलते हैं, जो कि हमारा पॉजिटिव पुल एनोड बोलते हैं उसको, इसके साथ कनेक्ट करते हैं। और जो इसका नेगेटिव पुल होता है, इसके नेगेटिव पुल को हम हमारा कंपोनेंट जिसको हम लेप जो प्रोटेक्टिंग सरफेस देना है उसको हम नेगेटिव पुल जिसको हम कैथोड बोलते हैं उसके साथ कनेक्ट करते हैं। तो इसलिए हम यहाँ पे एक सॉल्यूशन लेते हैं, इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन। ये इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन और जो हमारा डीसी पावर सप्लाई होता है इसका पॉजिटिव पुल और जो नेगेटिव पुल जब हम स्टार्ट कर देंगे, यहाँ पे एक केमिकल रिएक्शन बनता है। जैसे कि जो हमारा सप्लाई मेटल है, ये सप्लाई मेटल से मेटल ट्रांसफर होकर हमारा जो कंपोनेंट होता है उसके ऊपर एक कोटिंग बन जाता है। तो इस, इस तरह के हमारा कुछ इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रोसेस होता है। इसका एडवांटेज होता क्या है कि हमारा कंपोनेंट जो होता है वो डेकोरेटिव बोले तो ये देखने के लिए सुंदर होता है और ये कोरोजन को भी रेजिस्ट करता है। तो ये थी कुछ इलेक्ट्रोप्लेटिंग के बारे में। आगे हम डिस्कशन करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन 68 नंबर क्वेश्चन। 68 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि which bearing metal is use in connecting rod and electrical motor. तो क्वेश्चन में पूछा गया कि कनेक्टिंग रॉड और इलेक्ट्रिकल जो मोटर होता है उसका बेरिंग बनाने के लिए हम किस तरह के मेटल का इस्तेमाल करते हैं। क्या वो व्हाइट मेटल का इस्तेमाल करते हैं, या फिर बी में दिया गया लिमिनेटेड फिनोलिक्स मेटल का इस्तेमाल करते हैं, या फिर सी में दिया गया सिंटर्ड एलॉय जैसी मेटल का इस्तेमाल करते हैं, या फिर डी में दिया गया कॉपर लीड एलॉय का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number D copper lead alloy. यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। तो क्वेश्चन के हिसाब से जो हमारा ये होता है इलेक्ट्रिकल मोटर, इसका जो बेरिंग यहाँ पे होता है और कनेक्टिंग रॉड जो कि पिस्टन के साथ जुड़ा होता है जो कि इंजन में होता है, इसका जो बेरिंग होता है ये प्लेन बेरिंग के अंतर्गत आता है। ये जो प्लेन बेरिंग होता है कॉपर लीड एलॉय से बनाया जाता है, क्योंकि ये हाई टेम्परेचर और ज़्यादा से ज़्यादा लोड कैरी करने के लिए इस मेटल का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया question 69 number question. 69 number question में पूछा गया कि what is the purpose of thrust ball bearing. जो थ्रस्ट बॉल बेरिंग होता है उसका पर्पज क्या है? क्या वो एक्सियल लोड को कैरी करता है, या फिर रेडियल लोड को कैरी करता है, या फिर एक्सियल थ्रस्ट लोड को कैरी करता है, या फिर वर्टिकल थ्रस्ट लोड को कैरी करता है। तो हमारा जो थ्रस्ट बॉल बेरिंग होता है दिखने के लिए कुछ इस तरह का होता है। इसका मेन एडवांटेज होता क्या है कि जो हमारा बेरिंग होता है, ये जो हमारा बेरिंग है ये एक शाफ्ट के साथ जब जुड़ा होता है, ये जो शाफ्ट की जो पैरेलल रेखा होता है, जो कि शाफ्ट की एक्सी, एक्सिस के जो पैरेलल रेखा होता है, इसके वर्टिकल डायरेक्शन में लोड गिरता है। ये जो थ्रस्ट बॉल बेरिंग होता है ये वर्टिकल थ्रस्ट लोड को कैरी करने के लिए सक्षम होता है, जो कि हमारा क्वेश्चन की डी ऑप्शन में है, इसका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन 70 नंबर क्वेश्चन पूछा गया कि which bearing is used limited space. तो सीमित जगह में से किस बेरिंग का उपयोग किया जाता है? क्या वो नीडल बेरिंग का इस्तेमाल किया जाता है, या फिर बी में दिया गया थ्रस्ट बॉल बेरिंग का इस्तेमाल किया जाता है, या फिर सी में दिया गया टेपर रोलर बेरिंग का इस्तेमाल किया जाता है, या फिर डी में दिया गया एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बेरिंग का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा नीडल बेरिंग। ये जो नीडल बेरिंग होता है वो देखने के लिए कुछ इस तरह की होता है। इसका जो रोलर होता है ये बहुत छोटे होता है, जो कि नीडल के तरह दिखता है। ये जो नीडल बेरिंग होता है इसमें इसके जो रोलर होता है इसमें हम लाइन कॉन्टैक्ट प्राप्त करते हैं। ये बेरिंग इसका खासियत होता है जहाँ पे हम जो नॉर्मल बेरिंग होता है, जो कि बड़े-बड़े बेरिंग होता है, उस बड़े बेरिंग को जहाँ पे हम यूज नहीं करते उसी प्लेस पर हम नीडल बेरिंग का इस्तेमाल करते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया 71 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the temperature required to process the chromosing for preventing corrosion. Corrosion को प्रिवेंट करने के लिए जो हमारा क्रोमोजिंग प्रोसेस होता है उस क्रोमोजिंग प्रोसेस में हम कितने डिग्री तापमान लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया गया 900 degree to degree to 1100 degree Celsius, B में दिया गया 1000 degree to 1100 degree Celsius, C में दिया गया 1100 degree Celsius to 1200 degree Celsius और डी में दिया गया 1300 डिग्री से टू 1400 डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, जो कि 1300 डिग्री सेल्सियस से 1400 डिग्री सेल्सियस। ये जो क्रोमोजिंग प्रोसेस होता है ये होता क्या है कि ये एक थर्मोकेमिकल प्रोसेस होता है जो कि कोरोजन को रेजिस्ट करता है। इस प्रोसेस के लिए हम aluminium oxide and chrome powder का इस्तेमाल करते हैं। ये जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड और क्रोम पाउडर, ये जो दोनों जो पाउडर होता है इसको डिफ्यूजन करने के लिए हम 1300 डिग्री सेल्सियस से 1400 डिग्री सेल्सियस का तापमान यूज करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 72 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन में पूछा गया कि why the double row roller bearing use, हम डबल रो रोलर बेरिंग का इस्तेमाल क्यों करते हैं? क्या वो to to take heavy radial load या फिर टू टेक रेडियल लोड या फिर to take heavy axial load या फिर to take heavy radial load. तो क्वेश्चन पूछा गया जो डबल रो रोलर बेरिंग होता है इसका इस्तेमाल जो ऑप्शन नंबर डी में दिया गया to take a heavy radial load, यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। तो रेडियल लोड क्या है? कोई भी बेरिंग हो जो कि शाफ्ट के साथ जो कनेक्ट होता है, वो जो शाफ्ट की जो पार्लर लाइन होता है उस पार्लर लाइन की परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अगर कोई भी लोड गिरे तो उसको हम बोलते हैं रेडियल लोड बोल के बोलते हैं। जो हमारा डबल रो रोलर बेरिंग कुछ इस तरह की दिखने के लिए होता है। इसका मेन एडवांटेजेस होता है ये कि हैवी रेडियल लोड को कैरी करना, तो जो कि हमारा डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 73 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the name of bearing. तो फिगर में एक बेरिंग का फिगर दिया गया है, ये बेरिंग का नाम क्या है? क्या वो स्प्लिट बेरिंग होता है या फिर बुश बेरिंग होता है या फिर सॉलिड बेरिंग होता है या फिर जर्नल बेरिंग होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number A split bearing. ये जो फिगर में जो बेरिंग का जो फिगर दिया गया है इसका नाम होता है स्प्लिट बेरिंग। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया 74 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन को पूछा गया कि which bearing metal has poor thermal conductivity. तो कौन सी बेरिंग मेटल है उसका थर्मल कंडक्टिविटी कम होता है? क्या वो लाइलन मेटल है या फिर टेफ्लॉन है या फिर सिंटर्ड एलॉय होता है या फिर लेमिनेटेड फिनोलिक्स मेटल होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा 74 का option number D laminated phenolics metal. ये जो लेमिनेटेड फिनोलिक्स मेटल होता है इसका थर्मल कंडक्टिविटी कम होता है। थर्मल कंडक्टिविटी क्या है? अगर कोई भी मेटल को हम गर्म करेंगे तो कुछ इस तरह के इसकी इंड पर गर्म करेंगे तो ये क्या होता है, हीट ट्रांसफॉर्म होके पूरी, पूरा जो मेटल का जो पूरा बॉडी होता है वो पूरा गर्म हो जाता है। इसको हम बोलते हैं थर्मल कंडक्टिविटी प्रॉपर्टी बोल के बोलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 75 नंबर क्वेश्चन। 75 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया कि which metal powder is used colourising process to prevent corrosion. जो कोरोजन को प्रिवेंट करने के लिए जो कलराइजिंग प्रोसेस किया जाता है उस कलराइजिंग प्रोसेस के लिए हम कौन सी मेटल पाउडर का इस्तेमाल करते हैं? क्या वो जिंक पाउडर होता है या फिर निकल पाउडर होता है या फिर सी में दिया गया क्रोमियम पाउडर होता है या फिर डी में दिया गया एल्यूमिनियम पाउडर। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा क्या, जो हमारा ऑप्शन में दिया गया एल्यूमिनियम पाउडर होता है, इस पाउडर को हम कलराइजिंग प्रोसेस के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये जो कलराइजिंग प्रोसेस होता है इसके लिए हम 850 डिग्री सेल्सियस से 1000 डिग्री सेल्सियस तापमान का इस्तेमाल करते हैं, जो कि हमारा एल्यूमिनियम पाउडर होता है उसको हम ईजिली डिफ्यूज कर सकें। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 76 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन में पूछा गया कि what is the purpose of deep groove type ball races provide in the ball bearing. तो पहले हम देखेंगे डीप ग्रूव बॉल रेसेस क्या है। ये हमारा बॉल होता है जो कि बेरिंग में रहता है, इनसाइड में रहता है, मिडिल में रहता है। ये होता है उसका ग्रूव जो कि बॉल यहाँ पे इजीली सेट हो जाता है, इसको हम बॉल रेसेस बोलते हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया कि deep groove type ball races हम क्यों इस्तेमाल करते हैं? क्या वो विथस्टैंड शॉक बोले तो झटके को सहन करने के लिए, या फिर टू कैरी जनरल लोड, क्या वो जनरल लोड को कैरी करे, या फिर to withstand axial thrust load, क्या वो एक्सियल थ्रस्ट लोड को सहन करता है, या फिर टू विथस्टैंड रेडियल लोड। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number C, to take to withstand axial thrust load. जो हमारा deep groove type of ball bearing होता है, जो बॉल रेसेस होता है, वो एक्सियल थ्रस्ट लोड को कैरी करता है। एक्सियल थ्रस्ट लोड क्या है? ये हमारा बेरिंग है जो कि शाफ्ट के साथ कनेक्ट हो गया है। ये जो शाफ्ट है उसका जो सेंटर लाइन है जिसको हम एक्सियल लाइन, एक्स, एक्सियल लाइन बोलते हैं, इस एक्सियल लाइन की जो पैरेलल जो भी लोड गिरता है इसको हम बोलते हैं एक्सियल थ्रस्ट और जिसको हम थ्रस्ट लोड बोल के बोलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया question 77 number question. Question में पूछा गया कि what is the name of part X. तो यहाँ पे एक बेरिंग का फिगर दिया गया है जिसको, जिस एक पार्ट को एक्स नाम से नामित किया गया है। तो ये पार्ट का नाम क्या है? क्या वो बॉल के जैसे है या फिर इनर रेसेस है या फिर आउटर रेसेस होता है या फिर बॉल सेपरेटिंग गॉज होता है। तो इस क्वेश्चन के लिए हम एक फिगर को लेंगे। तो यहाँ पे एक बेरिंग का पूरा पार्ट को यहाँ पे इंगित किया गया है, जो कि ये जो होता है इसको हम बॉल बोलते हैं, और ये जो बॉल को जो कैरी करता है इसको हम बोलते हैं बॉल के जैसे बोलते हैं, और जो इनसाइड जो कि हमारा शाफ्ट के साथ जो कनेक्ट होता है उसको बोलते हैं इनर रेस, और जो आउटर साइड जो होता है जो कि हाउसिंग के साथ कनेक्ट होता है उसको बोलते हैं आउटर रेस। जो क्वेश्चन में जो फिगर में दिया गया था ये जो एक्सिस नामांकित किया गया इसका नाम होता है option number A ball cages. तो यहाँ पे बॉल केजेस से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट यहाँ पे 78 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछा गया कि which type of bearing metal is self lubricated. तो क्वेश्चन में पूछा गया कि कौन सा ऐसी बेरिंग मेटल है जो कि सेल्फ लुब्रिकेटेड होता है। ये जो मेटल से जो बेरिंग बनाया जाता है उस मेटल से बेरिंग बनाने के बाद उस बेरिंग को हम लुब्रिकेटिंग नहीं करते हैं। वो कौन क्या है, वो मेटल का नाम क्या है, क्या वो वाइट मेटल होता है या फिर सिंटर्ड एलॉय होता है या फिर एल्यूमिनियम एलॉय होता है या फिर डी में दिया गया केडियम बेस्ड एलॉय होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number B sintered alloy. ये जो सिंटर्ड एलॉय होता है इस मेटल से जो भी हम बेरिंग बनाते हैं वो सेल्फ लुब्रिकेटेड होता है। जहाँ पर लुब्रिकेटिंग करना, अगर कोई मशीन में एक बेरिंग है वहाँ पे हम लुब्रिकेटिंग करना मुश्किल हो रहा है तो उस प्लेस पर हम सिंटर्ड एलॉय से बनाया हुआ बेरिंग को इस्तेमाल करते हैं ताकि वहाँ उस प्लेस पर हम लुब्रिकेटिंग करना ज़रूरत नहीं होता है और वो बेरिंग ज़्यादा दिन तक काम कर सके। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया 79 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन में पूछा गया कि which alloy metal bearing can work at high temperature and high loading carrying capacity. तो क्वेश्चन में पूछा गया कि यहाँ पे जो चार मेटल दिया गया, इन चारों मेटल के नाम जो नाम है, इन मेटल में से कौन सी ऐसी मेटल है जिसका हाई टेम्परेचर और लोड कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा होता है। क्या वो कास्ट आयरन है या फिर वाइट मेटल है या फिर कॉपर लीड एलॉय होता है या फिर केडियम बेस्ड एलॉय होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number D cadmium based alloy metal. ये जो केडियम बेस्ड एलॉय मेटल है ये लगभग जो इसका टेम्परेचर होता है ये 500 डिग्री सेल्सियस पर तापमान पर भी ये मेटल का जो बेरिंग होता है ये काम करता है और इसका जो मेन प्रॉपर्टी होता है वो हाई लोड कैरिंग कैपेसिटी, ये ज़्यादा से ज़्यादा लोड को कैरिंग करता है। इसका मेन एडवांटेज होता है केडियम बेस, ये जंग को जल्दी पकड़ लेता है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया 8 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन में पूछा गया कि which metal is used in electroplating to metal surface to resist corrosion for long period and retain high polish. तो क्वेश्चन पूछा गया कि लंबे समय तक जंग ना लगने देना और उच्च पॉलिश को बनाए रखने के लिए किसी धातु की सतह पर इलेक्ट्रोप्लेटिंग की धातु उपकरण किया जाता है। जो हमारा इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रोसेस होता है उस इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रोसेस में जो हमारा मेटल यूज करते हैं, जो कि सप्लाई मेटल यूज करते हैं, वो सप्लाई मेटल क्या है जो कि ज़्यादा समय तक कोरोजन को रेजिस्ट करता है और हाई पॉलिश एक कोटिंग प्रदान करता है। क्या वो लीड होता है या फिर निकल होता है या फिर क्रोमियम होता है या फिर एल्यूमिनियम होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एल्यूमिनियम। ये जो एल्यूमिनियम होता है ये ज़्यादा समय तक कोरोजन को रेजिस्ट करता है और हाई पॉलिश भी मेंटेन करता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया एट वन नंबर क्वेश्चन, जो कि आज के लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा गया कि which metal has high resistance to chemical reaction. निम्न में से चार मेटल का नाम यहाँ पे दिया गया। ये चारों मेटल का में से कौन सा मेटल है जो कि हाईली रेजिस्टेंस करता है, जो कि केमिकल रिएक्शन को? क्या वो लीड होता है या फिर निकल होता है या फिर कॉपर होता है या फिर एल्यूमिनियम होता है? ये जो चारों मेटल में से जो निकल मेटल होता है इसका केमिकल रिएक्शन प्रॉपर्टी ज़्यादा होता है। तो ये थी हमारा आज की कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर ये क्वेश्चन आपको अच्छा लगे, उसके साथ इस वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। फिर मिलेंगे हमारा अगले क्लास में।